हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम सीखेंगे बहुत ही इजी तरीके से पाउच बनाना, जैसे कि आपने स्क्रीन पर देखा ही होगा दोस्तों। तो ऊपर जो मैंने रखी है वो वेलवेट वाली लेस है दोस्तों। मेरे पास ये चौड़ी वाली लेस थी वेलवेट की, तो मैंने सोचा क्यों ना इसका बहुत ही प्यारा सा पाउच बना लिया जाए। तो मैंने ऊपर साइड वेलवेट रखी है, बीच में मैंने इसमें कैनकिन का यूज़ किया है। आप चाहो तो प्लास्टिक बोरी भी लगा सकते हो या फिर आटा बैग भी लगा सकते हो। नीचे लाइनिंग के लिए आप कोई भी कपड़ा लगा सकते हो। तो इस तरीके से हम चारों साइड से इस पर पहले सिलाई कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से बहुत ही इजी तरीका है दोस्तों पाउच बनाने का। केवल पाँच मिनट लगते हैं इस पाउच को बनाने में और केवल एक पीस से हम यहाँ पर बनाने वाले हैं। तो जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसकी हम कटिंग कर लेंगे। तो मैंने इसमें कैनकिन का यूज़ इसलिए किया है क्योंकि इसमें थोड़ा कड़कपन आ जाए। तो इसकी चौड़ाई है साढ़े आठ इंच, ये देखिए, और इसकी लंबाई है साढ़े बाईस इंच, ये देखिए। अब इसको हम उल्टी साइड से रखेंगे, नीचे की साइड से चार इंच पर निशान लगा लेंगे। दूसरा निशान भी हम चार इंच पर ही लगाएंगे। इस निशान को हम सीधा कर लेंगे, ये देखिए इस तरीके से। तो हमने यहाँ पर दो लाइनें खींची हैं। अब इसको फोल्ड कैसे करना है वो देखना है। ये देखिए पहले हमने इसका एक फोल्ड किया, अब यहाँ से हम अंदर की साइड फोल्ड करेंगे दूसरी वाली जो लाइनिंग है। अब इसको हम पलट कर सीधा कर लेंगे। अब ऊपर वाला पीस इसके ऊपर रखेंगे इस तरीके से, इसको पिन अप कर लेंगे। पिन अप करने से दोस्तों जो हमारी सिलाई है बहुत अच्छे से हो जाती है। अभी देखिए आधा इंच पर हमें सिलाई करनी है। तो यहाँ हम ये जो लाइन खींच रहे हैं ये आधा इंच पे हमने लाइनिंग खींची है, ये देखिए इस तरीके से साइड से। तो साइड से हम आधा इंच पर सिलाई लगा लेंगे। नीचे की साइड सिलाई हमें नहीं करनी है क्योंकि हम यहाँ से ओपन करेंगे। तो ऊपर की साइड से हम एक इंच पर गोलाई देंगे जैसे मैं दे रही हूँ, और यहाँ से हम दूसरे कॉर्नर पर डेढ़ इंच पर गोलाई देंगे। इस तरीके से आपको नीचे की साइड ज़्यादा गोलाई देनी है। ये देखिए इस तरीके से आपको सिलाई करनी है यहाँ से यहाँ तक। तो ये देखिए आपको इस तरीके से सिलाई करनी है जैसे मैं कर रही हूँ। अब इस कॉर्नर को हम कटिंग कर लेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक की हमने यहाँ पर कटिंग कर ली है। अब हम यहाँ पर छोटे छोटे नॉचेस लगा लेंगे, पलटने में आसानी हो। ये देखिए इस तरीके से आपको छोटे छोटे नॉचेस लगाने हैं, सिलाई हमारी नहीं कटे, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ से हमें पलटना है जो हमारा मेन फैब्रिक है, इस तरीके से आपको पलटना है।
तो अच्छे से हम इसको पलट के सीधा कर लेंगे। तो इस तरीके से हम उंगली से प्रेस कर लेंगे अंदर की साइड से। ये जो हमने हल्की सी गोलाई दी है, इसी शेप में हम इसको अच्छे से सीधा कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो इसी शेप में हमने इसको सीधा कर लिया है। अब दोस्तों आपको यहाँ से भी पलटना है इस तरीके से। ये देखिए, तो जो इस, इसके रफ एजेस हैं वो अंदर की साइड फिनिश हो जाएंगे। कॉर्नर को अच्छे से निकाल लेंगे। ये देखिए, ये हमारा बहुत ही प्यारा सा पाउच बनके तैयार हो गया। केवल पाँच मिनट लगते हैं इसको बनाने में। ये देखिए, कॉर्नर मैंने यहाँ पे अच्छे से निकाल लिए हैं। अब हम इस पे सिलाई लगाएंगे यहाँ से यहाँ तक। तो मैं यहाँ पे सिलाई लगा लेती हूँ साइड से। इससे लगाने से दोस्तों बहुत ही अच्छे से हमारी जो पाउच में फिनिशिंग आ जाएगी। और फिर हम इस पर प्रेस कर लेंगे। तो आपको दोस्तों इस पर डायरेक्ट प्रेस नहीं करनी है क्योंकि ये वेलमेट का कपड़ा है। तो हम इस पर कोई कॉटन का कपड़ा या फिर अखबार रख के इस पर प्रेस करेंगे। तो मैंने इस पर प्रेस कर ली है दोस्तों। अब यहाँ पर मैंने मैग्नेट चटकनी ली है। ये देखिए, आप चाहें तो कोई बटन भी लगा सकते हो या फिर बेलग्रो भी लगा सकते हो। तो हम यहाँ पर पहले सेंटर पॉइंट लगा लेते हैं। ये देखिए, तो दोनों हमने यहाँ पर सेंटर पॉइंट लगा लिए हैं। अब यहाँ पर हम पहले ओपनर से यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पे कट का निशान लगा लेंगे। जैसे मैं ओपनर से इसमें होल कर रही हूँ वैसे ही आपको दो होल करने हैं इसमें छोटे-छोटे, जिससे हमारी चटकनी इसमें अच्छे से अटैच हो जाए। तो हमने एक साइड इसको अटैच कर लिया है, दूसरी साइड भी हम इसको अटैच कर लेते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से आपको इसे अटैच करना है। अब ऊपर की साइड हम इस पर कोई भी फ्लावर या फिर बटन लगा सकते हो। मैं यहाँ पर गोल्डन कलर की लेस का फ्लावर लगा रही हूँ। किसी भी तरीके का कोई भी फ्लावर आप यहाँ पर अटैच कर सकते हो। मेरे पास यहाँ पर बहुत ही प्यारी लेस थी तो उसमें मैं ये सर्कल सा फ्लावर निकाल लिया है। तो ये देखिए, ब्लू पे गोल्डन बहुत ही प्यारा लगता है दोस्तों। तो बहुत ही प्यारा सा हमारा ये रेडीमेड पाउच बनके तैयार हो गया है। ये देखिए, केवल पाँच मिनट लगते हैं दोस्तों इसे बनाने में। आप ढेर सारे दिन में बना सकते हो इन पाउच को। तो ये देखिए, मैंने बहुत सारे यहाँ पर पाउच बनाए इस तरीके से। मेरे पास सिलाइयों से कोई भी कोई भी पीस बचता है तो इस तरीके से मैं पाउच बना लेती हूँ।
तो इस तरीके के आप घर पर पाउच बनाकर सेल कर सकते हैं।
और इस तरीके के पाउच बनाना बहुत ही इजी है, बहुत जल्दी बन के ये तैयार हो जाते हैं। तो आप इस तरीके से छोटे-छोटे कपड़े जो सिलाई से बच जाते हैं पाउच बना सकते हैं इस तरीके से। तो इस पाउच में अपना फ़ोन भी रख सकते हो। ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत सा हमारा पाउच बन के तैयार हो गया है।
तो इस तरीके से आप छोटे छोटे पाउच बना सकते हो घर पे बिल्कुल इजी तरीके से। केवल पाँच मिनट लगते हैं इसको बनाने में दोस्तों। ये वाला पाउच मैंने सूट से जो कपड़ा बच गया था उससे बनाया है। तो ये देखिए, इसमें मैंने मोतियों वाली लेस लगाई है। आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्यारा सा कमेंट, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.